हेलो एवरीवन, आज है थर्टीन सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Union Bank of India के बारे में। देखिए नब्बे रुपये का शेयर है और आज कुछ बेहतरीन देखने को मिला ज़रूर। आज जब शुरुआत में मॉर्निंग में जब बाज़ार खुला था, एक बड़ा डिक्लाइन आया था सभी स्मॉल कैप और मिड कैप में, मतलब ज़्यादातर स्मॉल कैप और मिड कैप में, और ख़ास करके जो बैंकिंग शेयर थे वहाँ पर तो था ही, और जो सरकारी बैंक्स थे वहाँ पर था। लेकिन उसके बाद ना साढ़े दस के बाद ना पूरा जो खेल था वो पलट गया और तेज़ी आ गई। और सिर्फ Union Bank of India में ही नहीं, मोस्टली सरकारी बैंक्स में आज यही हुआ है। ज़्यादातर बैंकिंग शेयर्स में अगर आप देख लो तो ये चीज़ देखने को मिली है, कुछ कंपनियों में, में भी देखने को मिली है और अच्छा मूव था ये। बातचीत करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए नब्बे रुपये का शेयर है Union Bank of India का। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो गिरावट थी, नाइन्टी फाइव रुपीज़ से गिरना शुरू हुआ था, पचासी पे गया, अब धीरे धीरे अटेम्प्ट कर रहा है, कोशिश कर रहा है ऊपर उठने की, जो कि अच्छी बात है। लेकिन पिछले एक साल का ग्राफ देखो तब भैया शानदार है, पैसा डबल हो चुका है। इससे पहले भी बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर आई थी, नाइन्टी फाइव रुपीज़ पर गया था, वापस करेक्शन आया, वापस नाइन्टी फाइव पर ही गया, वापस वहीं से करेक्शन लौटा ज़रूर है। अभी देखना रहेगा कि यहाँ से ये ऊपर जाता है कि नहीं। अभी देखो बैंकिंग सेक्टर जो है ना वो बीच में फंसा हुआ है, क्योंकि खबरों के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा यहाँ पर आने वाले दौर में, क्योंकि अभी खबरें भी आ रही कि यूएस में शायद हो सकता है कि इंटरेस्ट रेट में बढ़ोतरी देखने को मिले, और अगर ऐसा हो गया तो उसका असर यहाँ पर भी होगा। यहाँ पर भी बैंकिंग शेयर में करेक्शन देखने को मिलेगा, ऑटोमोबाइल में भी करेक्शन देखने को मिलेगा, तो ये चीज़ें होगी यहाँ पर। लेकिन अभी का जो सिनारियो है वो पॉजिटिव है। लॉन्ग टर्म का सिनारियो अगर मैं देखूँ इस बैंक का तो मुझे ख़राब नहीं लगता है, क्योंकि पिछले कुछ महीनों में लगातार इसने बढ़िया इंप्रूवमेंट दिखाई है। अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम भी अच्छे रहे। यहाँ पर तीन करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में आज शेयर ट्रेड होते नजर आए। इतना ही नहीं, अगर बात करी जाए तो according to money control user seventy nine percent लोग कह रहे खरीदारी करो, सेवन परसेंट लोग कह रहे बेचो, बाकी चौदह परसेंट लोग कह रहे होल्ड करो। इतना ही नहीं, इनके नंबर्स भी अगर आप देखो तो भैया ख़राब नहीं है। इवन क्वार्टरली नंबर्स भी आप देखोगे तो बेहतरीन तरीके से ग्रोथ आई है। रेवेन्यू वाइज देखो तो लगातार भागे हैं ऊपर की तरफ, और हर क्वार्टर का रेवेन्यू पिछले क्वार्टर के मुकाबले ज़्यादा है। प्रॉफिट वाइज भी अगर आप देखोगे तो शानदार प्रॉफिट है, शानदार प्रॉफिट है। लेकिन हाँ, एक्सपेक्टेशन भी अब इस बैंक से बढ़ चुकी है, तो भैया लगातार हर क्वार्टर में इनको अच्छे प्रॉफिट दिखाने पड़ेंगे। अगर नहीं दिखा पाते तो दिक्कत में आ सकती है ये बैंक। अगर Union Bank of India के बारे में देखें तो सिक्स पॉइंट फोर्टी टू का इसका पी रेशियो है, जो कि वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी सस्ता है। सेक्टर पी सत्रह का है। यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो जो प्रमोटर है उनके पास seventy six point ninety nine percent की होल्डिंग है। अभी हाल फिलहाल में ही प्रमोटर ने Union Bank of India में अपने शेयर्स को बेचे हैं, मतलब प्रमोटर मतलब गवर्नमेंट है। यहाँ पर eighty three point forty nine percent की होल्डिंग जो थी वो घट के सेवेंटी सिक्स पॉइंट नाइन्टी नाइन पर आ चुकी है। हो सकता है कि अगले साल दोबारा से थोड़ी बहुत क्वांटिटी कम करेंगे, 75 के अंदर लेकर जाएंगे। म्यूचुअल फंड के पास 2.59% की होल्डिंग है, जो अगर हम जून में देखें तो 1.79 थी, तो बड़ी खरीदारी म्यूचुअल फंड ने भी करी, डोमेस्टिक ने भी बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है, 6.09 से बढ़कर 10.71 पर आए हैं। एफ आई में अगर हम देखें तो 1.46 से बढ़कर ये 3.20% पर आए हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर 6.51% की होल्डिंग है, जो पहले 7.16% थी, तो एक्चुअली में बिकवाली यहाँ पर हुई है, जबकि प्रमोटर ने बेचा, रिटेल और अदर्स ने बेचा, लेकिन भैया बड़े फंड हाउस लपक के बैठे हुए हैं यहाँ पर, और ये बड़ा अच्छा साइन है कि बड़े फंड हाउस की एंट्री हो रही है यहाँ पर, ये एक अच्छी बात है। देखिए Union Bank of India मेरे हिसाब से चार्ट स्ट्रक्चर अगर इसका देखा जाए तो अभी कुछ टाइम के लिए मैं यही कहूँगा कि बाय ऑन डिप्स के ही मौके ढूंढने चाहिए। किसी एक लेवल पे बहुत सारे शेयर्स नहीं खरीदने चाहिए। रीज़न ये है कि कभी भी यूएस से कोई भी खबर आ सकती है और कभी भी बैंकिंग को लेकर मुझे लगता है कि ऑलरेडी काफ़ी बड़ी तेज़ी आई है, बीच बीच में करेक्शन यहाँ पर बनते भी हैं, तो धीरे धीरे बाय ऑन डिप्स के मौके ढूंढने चाहिए। हर 10-15% के डिक्लाइन पर ही थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना चाहिए यहाँ पर। लॉन्ग टर्म का फ्यूचर मुझे अच्छा लगता है, डेफिनेटली तीन दी मतलब ट्रिपल डिजिट में ये आपको नज़र आ सकता है आने वाले दौर में, लेकिन टाइम लगेगा उसके लिए भी, उससे भी ऊपर जा सकता है ये, लेकिन टाइम लगेगा, वेट करना पड़ेगा यहाँ पर। और इसीलिए मैं कहूँगा कि धीरे धीरे ऐड करना और जो आपका नज़रिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। और मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँगा, मैं ऐसा नहीं कि आज खरीदो और कल बेच दो, वो वाला सीन नहीं है। याद रखो, रखो, अच्छी कंपनी चुनो, अच्छे शेयर्स चुनो और लॉन्ग टर्म के लिए बैठो उसके ऊपर, सिंपल सी बात है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Union Bank of India के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.